Hello friends, welcome to my channel, welcome to Finacle 10 tutorial. दोस्तों इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा कि एक अकाउंट में पर्टिकुलर एक account, savings account, current account, हम लोग क्या करते हैं, कभी कभार ECS जो होता है, ECS डेबिट या ECS क्रेडिट होता है, लेकिन कभी कभार क्या होता है कि एक एरर मैसेज देता है अनेबल टू एंट्री ECS। तो ये एरर जब आता है तो इसका सॉल्यूशंस कैसे करेंगे इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है kindly subscribe my channel immediately. तो इसके साथ मैं ये भी बताऊंगा कि चार्ज कलेक्शंस भी अगर किसी अकाउंट से नहीं डिडक्ट हो रहा है, कैसे आप चार्ज कलेक्शन करोगे, कौन सा ऑप्शंस टिक करना पड़ेगा। तो मेनू मैंने बता दिया, finacle 10 लॉगिन करने के बाद HACM जाना है, फिर गो बटन क्लिक कीजिए। गो बटन क्लिक करने के बाद देखिए एक पेज ओपन हो गया है। यहाँ पे लिखा है अकाउंट, कस्टमर अकाउंट मेंटेनेंस, दो चीज़ है, फंक्शंस है, अकाउंट आईडी है। फंक्शंस में अब जो यहाँ पे देखिए स्टार मार्क लगा हुआ, रेड कलर का स्टार मार्क, रेड कलर का स्टार मार्क मतलब ये मैंडेटरी फील्ड है, ठीक है। तो फंक्शंस में बहुत सारा ऑप्शन है, वहां से मुझे सिलेक्ट करना पड़ेगा एम फॉर मॉडिफाई और अकाउंट नंबर देना है जिस अकाउंट में हम लोग ECS एंट्री नहीं कर पा रहे हैं या फिर चार्ज जो है डेबिट नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है। तो ये होने के बाद अकाउंट नंबर देने के बाद गो बटन क्लिक, क्लिक कीजिए। गो बटन क्लिक करने के बाद देखिए बहुत बड़ा पेज हो गया, लंबा चौड़ा पेज आपका ओपन हो गया। और मैं हमेशा ये कहता हूँ finacle 10 जो है टैब बेस्ड है, finacle 7 में ऐसा नहीं था, ये मेन डिफरेंस है। finacle 10 टैब बेस्ड है, ऊपर में बहुत सारा टैब मिलेगा, किसी भी टैब में आपको जाने का ज़रूरत ही नहीं है। बाय डिफॉल्ट जो टैब आप देख रहे हैं that is the general tab. तो जनरल टैब में बहुत लंबा पेज है, तो स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, नीचे की तरफ जाइएगा। नीचे में देखिए यहाँ पे एक चीज़ बहुत ही मैंडेटरी चीज़ यहाँ पे दिया दिया हुआ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ दिया हुआ है, दैट इज अकाउंट इंफॉर्मेशंस। तो यहाँ पे क्या क्या है रिलेटेड टू स्टाफ, मैं सब चीज़ बता देता हूँ उसके साथ। ये अकाउंट जो है स्टाफ अकाउंट के साथ रिलेशंस कुछ है कि नहीं, या चेक बॉक्स टिक नहीं है मतलब नहीं है। Allow sweeps, sweeps facility allow करना चाहते हो तो चेक बॉक्स, चेक बॉक्स देखिए यहाँ पर नहीं है, अगर करना चाहते हो तो टिक करने से हो जाएगा। कलेक्ट चार्जेस, चार्जेस डिडक्ट नहीं हो रहा है भैया, चेकबुक अप्लाई करना है, चार्जेस ही नहीं डिडक्ट हो रहा है अकाउंट से कस्टमर के, तो कलेक्ट चार्जेस ऑप्शन करेंगे तभी ये होगा। टर्नओवर डिटेल्स, ये ज़्यादा फील्ड हम लोग यूज़ नहीं करते, टर्नओवर डिटेल्स और लोकल कैलेंडर ये दोनों उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, लास्ट में है ECS enabled। तो ECS enabled अगर टिक नहीं रहेगा तो ECS आपका जो प्रॉब्लम आ रहा है अनेबल टू एंट्री ECS, वो आपका प्रॉब्लम रह जाएगा। लेकिन ECS enabled अगर टिक कर देते हैं, चेक बॉक्स को अगर टिक कर दिया एक बार, मतलब आप ECS उसमें एंट्री कर सकते हैं। तो यही मेन फंडामेंटल थिंग है। So friends, hope you understand how to solve the error. Hope you like the video, and if you like the video then don't forget to subscribe my channel, like, share and comment. Thank you.